आप सबका स्वागत है और मरली खुश्ची की बात है कि आपने देश को उत्सां से भी और उत्सव से भर दिया और देश वाच्यों गई है सारी आशा पेक्षाओं को आपने जीत दिया है मेरी तरफ से बहुत बहुत बढ़ाई आपको आम तो पर मैं देर रात दक्तर में काम करता रहता हूँ तो इस बार मैं पीवी बीचल रहा है वाँ सब भाई भी चल रहती है दियाद केदरी दिवाना रफ ही बहुत लेकिन आपनों तो ने सांदार अपने टीम स्विरीट को भी दिखाया है अपनी टालेंट को भी दिखाया है है और पेशन्स नजा रहा था मैं देख रहा تھा कि पैशनस दया सो हरबड़ी रहें थी पाप आपम इस रा से वगवा आपनोंकों का तो बढ़ी तर्प सापको बहुत बभाण है या साथिया पहले तो मैं शुक्रिया कहना चाहता हूं आपका कि आपने हमें मौका दिया आपको आपके साथ मिलने का और आपने जब हम नवेंबर में अमदबाद में हम वो मैंच हा रहे थे तो वहाँ पे भी आप आये थे जमा माना थोड़ा समय इतना अच्छा नहीं था तो हमें बहुत खुशी हुई कि आप आज हम आपको इस खुशी के मौके पे भी मिल सकते हैं मैं से कहूंगा कि जो रोहे तोर इन सब लड़कों ने बहुत जो फाइटिंग स्पिरेट दिखाई है जो नेवर से डाई आटिट्यूड दिखाई है बहुत मैचेज में फाइनल में जाके भी वह बहुत मतलब इन लड़कों का बहुत क्रेड़ है इसमें बहुत महनत किये इन लड़कों ने बड़ी खुशी की बात है कि जो इन लड़कों ने इंस्पाइर किया है जो यंग जनरेशन आएगी यह लड़के भी इंसपाइर हुए है 2011 का जो विक्टरी थी उसको देखके बड़े हुए हैं काफी यह लड़के तो अभी इन लड़कों ने यह परफॉर्मंस देखे हैं कि इन लड़के लड़कें आमारे देश में इन लोगों को हर स्पॉर्ट्स में बहुत इंस्पाइर किया तो हम पहले सुक्रिया देना चाहते हैं और मैं एसिर्फ लड़कों को उन का ळजि idag करना चाहतब है बदाए को आप लोगों को है भई इस देश के नवजवानों को आप बहुत कुछ आगने आवाले दे सकते हैं, विक्टरी तर दे दिये हैं, लेकिन आप उनको बहुत इंस्पायर कर सकते हैं, हर छोटी-छोटी चीज में आप देश के लोकों को गाइड कर सकते हैं, आपके पास एक आथोरिटी है, नाओ, चाहाद क्यों सीरियस है, हाँ, मै मैंने सही पकड़ाएं ना, हरियाना का कोई भी वेक्ती हो, वो हर हालत में खुछ लेता है, वो हर चीज में खुछ ही डूटता है, रोहित मैं इस पल के पीछे आपका मन को जानना चाहता है, जमीन कोई भी हो, मिट्टी कहीं भी हो, लेकिन क्रिकेट का जिंदगी ही पीछे पे होती है, और आपने क्रिकेट की जिंदगी है, उसको चुमा, कि ये वो हिंदुस्तानी ही कर सकता है, जहां पर हमें वो विक्ट्री मिली, उसका मुझे बस एक पल जो था, वो हमेशा याद रखना था और वो चकना था बस, क्योंकि उस पिछ पर हम खेल के उस पिछ पर जीते हैं, क्योंकि हमने सब लोगों ने उस चीज का इतना वेट किया, इतना मेहनत किया, बहुत बार हमारे पास, बिल्कुल पास में आया था वर्ल्ल कप, बढ़ हम आगे नहीं जा सके, लेकिन इस बार, सब लोगों के वज़े से हम उस चीज को हासिल कर सके, तो वो पिछ मेरे लिए बहुत, मतलब यह था कि उस पिछ पे हमने वो, जो भी हमने किया उस पिछ पे गया, तो इसलिए वो बस उस मोमेंट पे वो हो गया मेरे से, हम लोगों ने पूरे टीम ने इस चीज के लिए इत दो एक्स्ट्रीम चीजे देखी इसमें मुझे इमोसंस न जा रहा रहा था और जब तुम टॉफी लेने जा रहे थे जो नुरुत्य होता है जैसे हम सब के लिए इतना बड़ा मोमेंट था वो और हम सब लोग इस चीज़ का इतने साल से इंतजार कर रहे थे तो मुझे लड़कों ने बोला कि आप सिव ऐसे ही मत जाना चलकर कुछ अलग करना तो यह चैल का एडिया था क्या चेहल और कुल दीप अच्छा आपके यह रीकवरी की आत्रा कठीन है प्लेयर के अनाते तो साथ पुरान यापके अमानत थी उसको आपने आगे कर लिया लेकिंगे ऐसे समय को वेक्ति रीकवरी करे यह क्योंकि आपने उसमय काफी पोस्ट भी गिये थे मैं आपके पोस्ट देखना रहता था कि आज आपने इतना कर लिया आप जेतना कर लिया तो मुझे मेरी साथ ही बता तैंक यू पहले कि आपने हम सब को यहां बुलाया इसकी बीचे ज़र नॉर्मल थाट था यह क्योंकि एक डेड़ साल पहले मेरे एक्सिजेंट हो गया था तो काफी टाफ ट जब आपको कॉल आया ममी ने मेरे को बताया कि सर ने बोला कोई प्रॉब्लम नहीं है तो थोड़ा मेंटली रिलाक्स होगा काफी उसके बाद फिर रिकवरी के टाइम पर आसपास सुनने के लिए मिलता था सर की क्रिकेट कभी खेलेगा या नहीं खेलेगा तो मेरे को स्पे किट कीपिंग करेगा या नहीं करेगा तो पिछले डेट दो साल से सर यही सोच रहा था कि यार वापस फील्ड में आके जो कर रहा था उससे बेटर करने की ट्राय करनी है और किसी और के लिए नहीं बट अपने आपको प्रूफ करना है नहीं वाबर डेडिकेट करके किया आपके इंटरनाशनल क्रिकेट खेलना है और इंडिया को चिताने को देखना है इसा लग रहा था लेकिन अच्छे था आपकी मा क्या आत्मी विश्वास का ऐसा लग रहा था जब मैं उनसे बात कर रहा था मेरा परिच्छ तो नहीं था कभी मिला तो नहीं था लेकिन ऐसा लग रहा जो से वो मुझे आश्वास दे रही है यह बड़ा बड़ा गज़ब का था जी तो मुझे लगा कि जिसको ऐसी मा मिली है वो कभी विफल नहीं जाएगा, यह मेरा मन में विचारा आया था, उसे समाइ आया था और आपने करके दिखाया जी, और सबसे बड़ा मुझे जि लगा थे, मैंने आप से बात किया, किसी का दोस्त नहीं, यह मेरा दोस्त है, यह बह यह आपका जीवन के प्रती जो ओपननेस है और मैं छोटी-छोटी चीज़ों को अबजोर करता हूं दोस्त और हर किसे से शीखता हूं मैं साथ बताता हूं आपका जीवन देश के पेशंट्स इन जनरल और प्लेयर्स इन पर्टिकुलर बेपका बड़ी इंस्पिरिशन लेंगे जी और मैं जानता हूं जो विकेट कीपर होते हैं उनकी जो कोचिंग होती है कि तरी कटिक होती है गंटों तक गुठे पकड़ा के गड़ा रखने दे थे लेकिन आपने उसी लड़ाई को जीता है जो बहुत बड़ा काम किया जी बदाईयों को तैंक यू उतार चड़ावाते हैं लेकिन एक जो लंबी तपस्या होती है वो समय पर काम आती है आपने खेल में जो तपस्या की है जरुरत पढ़ने पर उसने अपना रंग इस बार के लड़ाई तो आप उतार चड़ावले रही आपकी पहले तो बहुत-बहुत शुक्री आपका कि आपने हम सब को यहां बुलाया और ये दिन मेरे लिए बहुत हमेशा मेरे जहन में रहेगा क्योंकि ये पूरे टूर्णामिन में मैं वो मैंने अपने आपको और टीम को दोनों को नयाई नहीं दिया अभी तक तो इन्होंने मुझे बोला कि जब situation आएगी तो मुझे बरोसा है कि तुम perform करो गया तो ये conversation हमारी हुई थी और जब हम खेलने भी गए तो मैंने पहले ही रोईत को बोला क्योंकि मेरा जैसे tournament गया था मुझे इतना confidence नहीं था अंदर जब मैं खेलने जा रहा था कि वैसी batting हो सकीगी जैसी मैं करना चाहता हूं तो जब हम खेलने गए मुझे पहले चार बॉलों में तीन चौके मिले तो मैंने इसको जाके बोला मैंने का यार ये क्या गेम है ये मतलब एक दिन ऐसे लगता है करन नहीं बनेगा और एक दिन आप जाते हैं और सब कुछ होने लगता है तो तो हाँ पर मुझे फील हुआ कि और स्पेशली जब हमारी विक्टे गिर गई कि वो सिच्वेशन मुझे अपने आपको सरेंडर करना है टीम के लिए क्या ज़रूरी है इस समय पे सिरफ वो ही मेरे फोकस में था और मुझे ऐसा फील हुआ कि वो मुझे उस जोन में डाला गया अब वो मैं किस वज़े से डा अला कि वो एक्स्प्लेइन करना मुश्किल है बट मुझे ऐसा फील हुआ कि बिलकुल मैं उस मोमेंट में बंद गया और बाद में मुझे समझ आया कि जो चीज होनी होती है वो किसी भी तरीके से होती है तो यह होना ही था मेरे साथ टीम के साथ अगर आप मैच भी देखें जिस तरीके से हम मैच जीते एंड में जो सिच्वेशन थी हम लोगों ने एक एक बॉल को जिया एंड में जहां से मैच पल्टा और हमारे अंदर क्या चल रहा था वो हम एक्स्प्लेन नहीं कर सकते एक एक बॉल में की मैच यहां जा रहा है वहां जा रहा है एक समय पर उम् जैसे गया हमारा और जिस तरीके से हम जीते हैं जैसे मैंने बुला वो मैं कभी नहीं बुला पाऊंगा अपनी जिन्दिगी में तो मुझे बस खुशी थी कि मैं टीम को उस जगह तक ले जा पाया जहां से हम मैच को जीतने की कोशिश कर सकते हैं यह सब को लग रहा था विजार के कि टोटल आपका 75 और बाद में एकनम 76 तो कभी कवार यह पल होती है जब सब लोग कहते हैं तुम भी कर लोगे वो भी करा करते हैं ड्राविंग स्पोर्ट बन जाता है लेकिन परिवार से में जे क्या रियक्शन आया होगा है जब 75 में दबे रहते थे थे तो ची बात यह थी सर यहां टाइम का डिफरेंश जादा है तो परिवार से जादा बात नहीं मेरी मम्मी जादा टेंशन ले लेती है पर एक ही मतलब जो भी मैं करने की कोशिश कर रहा था वो हो नहीं पा रहा था तो मुझे यही लगा कि जब आप अपनी तरफ से इतनी और आपको यह लगता है कि मैं कर दूंगा तो वो कहीं आगे आपका अंकार उपर आ जाता है तो फिर खेल आपस दूर चला जाता है तो वो ही छोड़न निज़त दी तो मुझे यह experience हुआ से नहीं सर मैं जब भी इंडिया के लिए bowling करता हूँ तो बहुत crucial stages में bowling करता हूँ चाहे नया ball हो या जब भी situation tough होती है तो मेरे को situation में bowling करनी होती है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि जब मैं team की मदद कर पाता हूँ और कोई भी tough situation से match अगर निकाल पाता हूँ तो मुझे बहुत confidence मिलता है और आगे जाते हुए भी हो मैं confidence को carry करता हूँ और especially ये tournament में बहुत सारी situations ऐसी आई जा मुझे tough overs डालनी थी और मैं team को help कर पाया और match जिता पाया जितना मैंने cricket को देखा है हमेशा जैखा कि 90 के बाद कितना ही victory का mood हो सब कुछ हो फिर भी जो batsman होता है वो थोड़ा serious हो जाता है 90 के बाद वो वैसा ही last over हो हार जित एक ball के सारे हो तो कितना बड़ा तना होता होगा ऐसे मैं उन सबाए कैसे आप समालते हैं अपने आपको अगर मैं सोचूँगा कि हार जाएंगे या मैं को मैच में कुछ extra करना है तो मैं शायद गलती कर दूँगा या nervous हो जाँगा या crowd को देखूँ या nervous होनके लोगों को देखूँ तो शायद मेर से गलती हो सकती है तो मैं उस टाइम focus करता हूं अपने आपके बारे में सोचूँ कि मैं क्या कर सकता हूं और जब मैंने पहले अच्छा किया है तो मैंने क्या किया है जब मैंने team को help कर पाया हूं तो सर वेस्ट इंडीज में तो इडली पराठे कुछ भी नहीं मिल रहे थे जो मिल रहे थे उससे ही काम चला रहे थे हम लोग पर बहुत अच्छा सिनारियो रहा बहुत बैक टो बैक हम ट्रैवल भी कर रहे थे तो ऐसे टीम बहुत अच्छा टॉर्णूमेंट गया है इतना एमोशिन्स कभी एक्सपिरियंस नहीं किया था तो बहुत प्राउट फीलिंग है और इससे बेटर फीलिंग मैंने आज थे एक्सपिरियंस ही नहीं की बहुत बढ़िया कि यह आपने लेगे देश प्राइड कर तो गरवा बता है सो बताईए फर्स्ट फर्स था थैंक यू बुलाने के लिए हमें और वो जो इंटेव्यू के टाइम जो मैं बोला था वो उस लिए था क्योंकि छे महीने थोड़े काफी एंटेटेनिंग रहें मेरे लिए काफी उतार चड़ाओं के साथ रहे हैं जहां ग्राउंड पे गया हूं और पब्लिक ने बुइंग किया है बहुत सारी चीजे गई और हमेशा मैंने माना था कि मैं जवाब अगर दूँगा तो मैं खेल से और उस टाइम भी स्पीचलिस हूं क्योंकि जो बोलते हैं आप हमेशा जगडते रहते हैं मैं लाइफ में हमेशा मानता था कि आप बैटल में लड़ते रहें कभी भी ग्राउंड छोड़के ना जाए क्योंकि यह मुश्किल भी यही दिखाता है और यही दिखाता है और य प्रिपेशन किया और तैयारी कि और उपर वारे तक दिर भी ऐसी दिए गया लास्ट ओर में मौका मिला ने वह और तो आपको होगे लेकिन सूरिया को क्या कहा आप पे सूरिया ने जग सूरिया ने कैच पकड़ा हम सब का फॉर्स रियक्शन नो log सबने सेलेबरेट कर दिया है फिर रियलाइज और कि सूरिया को पूछतो लें कि सूरिया परफेक्ट न तो फेले कान्फरमेशनल ये कि भाई हमने सेलिवेट तो गर लिया कि तुरे तो इसने बोला कि नहीं नहीं और गेम चेंजिंग कैच पकड़ लिया जहां से पूरी हम जहां टेंशन में था वहां से सब खुश खो गया सर वो मुमेंट पर बस यही था कि कैसे भी करके बॉल पहले नहीं सोचा था कि कैच पकड़ लूँगा या नहीं पकड़ूँगा यह था कि बॉल ढखल दूँगा अंदर एक रन हो दो रन हो जादा से जादा क्योंकि हवा भी वैसे चल रही थी और एक बर जब आ गया हाथ में तो फिर यही था कि उठा के दूसरे साइड दे दू फिर होने के बाद और किस चीज में मैं कॉंट्रिब्यूट कर सकता हूँ टीम को फिल्डिंग में और किसी यह भी प्रैक्टिस हो जाते हैं कि जिस में बहुत सारा ऐसा कैच पकड़ा था तो बट पता नहीं था कि बगवान ऐसा मौका देगा ऐसा टाइम पे पकड़ने के लिए बट एसी प्रैक्टिस की हुई थी पहले से इसलिए वो सिचुएशन में थोड़ा इतना काम था और पता था कि ऐसे सिचुएशन पहले आ चुकी है बट कोई पीछे स्टैंड में बैठा नहीं रहे था हो टाइम पे बट इस टाइम पे जादा लोग बैठे थे बट बहुत अच्छा लगा ओ मोमेंट में रहे के बाया बताता हूं जी बैस कोई तारिव के रहे ली सकता क्योंकि एक पूरे देश का मिजाज उतार चड़ा बड़ा तनाव पूंसा और उसमें से पूरी परस्तिती पलड़ जाए गटना ये अपने आप में बहुत बड़ी बात बन ज बहुत बताई ओ आपको तैंकि आपके पिता जी का एक स्टेटमेंट पूरे देश में बार बार चर्चा हो रही है उनको पूछा गया तो ब्राब मैंने दिल को छूने वाला जवाब है इनके पिता जी आपको पहले देश बाद में बेटा ये बहुत बड़ी बात सर थेंक यू पहले तो अपने मोका दिया हमें आपसे मिलने का एंड उसके बाद क्रिकेट को लेके बहुत बड़िया फिलिंग है सर बहुत अच्छा लग रहा है कि ये टोर्नमेंट हम जीते हैं और बोलिंग में मैंने पहले भी जैसे बताया कि बहुत अच्छा लगता मेरे को मिलता रहा है एंड वही काफी मज़ा रहा था मेरे को विकेट्स मिल रहे थे एंड क्रेड़िट सारी टीम को जाता है अक्षर जब स्कूल में खेलता था तब एक बार मुझे साथ उसको प्राइस देने कम होगा बिलाता एट स्टंडर मेरा खुद तो खेल की दुनि मेरा नहीं था और जब कुल्दीबल लाल रहा था तो मैं जिस तरफ खड़ा था इस तरफ हवा चल रही थी तो मैं खड़ा था और उसने जब शॉट मार तो मुझे लगा की एजी कैच हो रहा है बट वो हवा के साथ इतना तेज़ जाने लगा तो मैं पहले सोच रहा था मै लेकिन जब बॉल गया तो यह तो राइट एंड पे जा रहा है तो फिर जम्प मैंने मारा उस टाइम पे और जब हाथ में इतना जोड से आवा जाया उस टाइम पे मुझे कि तब मुझे रियालाइज हुआ कि हाथ में पकड़ लिया है मैंने और I think most of the time 10 में से 9 बार छुट जाते ही है ऐसे कैज लगी था कि वल्लकप में इस टाइम पे जब टीम को जोड़ रहत थी तब वो कैच पकड़ लिया मैंने तो अमूल का दूद काम कर रहा है नडियाद टब टब कुल दीप कहें कि देश दीप कहें पहले सर देश का यह हुँ तो ऑबिसली सर भारत के लिए सारे मैच बहुत अच्छे लगते खिलने में बहुत मज़ा भी आदा बहुत प्रावड भी फिल करता हूं और टीम में मेरा रोल भी ऐसा है एज़ आटाकिंग 스ीनर गा तो हमेशाम बीड़र में बॉलिंग करता हूं तो तो हमेशा मिडिलोवर में बॉलिंग करता हूँ तो कैप्टेन और कोच का हमेशा प्लान भी रहता है और रोल भी मेरा यही है कि विकेट निकालो मिडिलोवर में तो कुलते तुम मेरी यह हिमत कैसे हुई कि तुम कैप्टेन को नचा रहा हूँ करने के लिए उन्होंने बोला कि कुछ करते नहां तो मैंने इनको बता कि यह कर सकते हैं जैसे मैंने बताया था वसा किया नहीं उन्होंने सबसे छोट हुआ खिलाडी और दोजार चौवीस में वीजैई टीम के कैप्टन क्या अनुफो करते हैं सर सच बोलूं तो जब 2007 में मैं पहली बार टीम में आया था और एक टूर हमने आयरलेंड में किया था जब जहांपर राउल भाई कैप्टन थे फिर उसके बाद हम सीधा साउथ अफरीका चले गए वर्ल कप के लिए तो वहां पर वर्ल कप जीत गया है पहली बार तो जब इंडिया आये हम वर्ल कप जीत के तो पूरी मुंबई रास्ते में थे हमें एरपोर्ट से वानकडे स्टेडियम जाने के लिए पाच घंटा लगा तो दो तीन दिन के बाद मैंने रियलाइस किया कि वर्ल कप जीतना काफी आसान है लेकिन उसके बाद उसके बाद वर्ल कप आते गए बहुत बार हम पास पहुचे बड़ जीत नहीं पाए ये वर्ल कप में मैं एक चीज़ बड़े कॉन्फिडेंट से बोल सकता हूं कि लोगों में काफी डेस्परेशन और बहुत हंगर था जब हम यहां से वेस्ट इंडीज गए काफी मुश्किले थी वहां पे जब हम न्योक में पहली बार क्रिकेट हो रहा था कभी क्रिकेट वहां पर हुआ नहीं था प्रैक्टिस करने के लिए ग्राउंड अच्छी नहीं थे लेकिन किसी भी लड़कों का उस चीज में ध्यान कि कैसे जीतना है और जब हम देखते हैं कि लोगों के चेहरे पर इतनी मुस्कुराठ है और लोग इंजॉय कर रहें एक दूसरी के साथ रात रात तक सडकों में घूम रहें इंडिया का फ्लैग लेकर तो काफी अच्छा लगता है और हम यह जो ग्रूप हैं यहां पर इनक हमारा एम यह है कि हम नेक्स जनरेशन को कैसे इंस्पायर करते जाए जैसे जब रावल भाई और सचिन टेंडूलकर और सोरो गांगुली लक्षमन यह लोग सब खेलते थे तो हम सब उनको देखते थे तो उन्होंने हम सारे लड़कों को इंस्पायर किया है बट हमारा भी एक responsibility है कि जो आगे वाले जनरेशन आएंगे उनको हम कैसे इंस्पायर कर सकते हैं और यह शायद यह वर्लकप से I'm sure कि आने वाले पीडी में वो उत्सा बिलकुल रहेगी रही ताप हमेंसे इतने serious रहते हैं यह तो actually लड़के बता सकते हैं सब मैं जितना और इसमार तो आई नए नए देश जुड़ रहे हैं अब और क्रिकेट में यह पास सही है कि जो खेलता है वो इतनी महनत करके आता है तो उसको साथ अंदाज नहीं आता है कि मैंने इतना बड़ा काम किया कोई को तो लगातार करते आया है देश पर तो प्रभाव होता है लेकिन भारत की एक क्रिकेट की एक विशेस्ता है भारत की क्रिकेट की यात्रा बड़ी सफल रही है उसने अब और खेलों में भी इंस्पिरेशन का काम करना शुरू किया है और खेल के लोग भी सोते हैं क्रिकेट में हो सकता है यहां क्यों से हो रही है यह अपने आप और देश को अगर आगे हमें बढ़ाना है हमें सभी खेलों में वही स्पिरिट पैदा करना है कि दुनिया में हम जंडा गार के आएंगे और मैं देख रहा हूँ आज बेश में और छोटे-छोटे गाउं से टालेंट मिल रही है यह टीर 2 टीर 3 से टालेंट मिल रही है पहले तो बड़े शहर बड़ी कलब महीं से आते थे अब ऐसा नहीं आप देखिया आपकी टीम में भी आदे से दूर लोग ज्यादा ऐसे हैं जो छोटे-छोटे स्थान पर से आए यह अक्शुली इस विजय का प् मिला यह आत्रा उनके लिए बहुत बड़ी सब्सक्राइब लेकि उन्होंने क्रेडिक भारत को दी अफगानिस्तान की क्रिके टीम का यह जो प्रगति है उसका अगर क्रेडिक किसी को जाता है तो भारत के लोगों ने हमारे बच्छों को तयार किया उनको 20 साल चोटा कर दि रहा चुका हूं हम सिर्फ इन लड़कों को सपोर्ट कर सकते हैं मैं इस पूरी टॉर्नमेंट में मैंने एक रन भी नहीं किया बनाया है एक विकेट भी नहीं ली एक कैच भी नहीं हम सिर्फ सपोर्ट कर सकते हैं और सिर्फ मैंने हमारी जो पूरी टीम होती है एक सपोर्ट कर सकते हैं जो प्रेशर का सिचुएशन होती है रंज बनाने हैं विराट को या गुम्रा को या रातिक को या रोहित को या सब लोगों को यहां पे यह लोग करते हैं तो हम इनको सिर्फ सपोर्ट कर सकते हैं इनको जो चाहिए उनको हम यह दे सकते हैं उनको और पूर अश्रे गजारूं इन लड़कों का जो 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 जनोंने मेरे मेरे साथ इस एक इतना अच्छा समय मुझे एक दिया एक एक इतनी एक्सपीरिंस बहुत अच्छी एक्सपीरिंस जो दी है तो मैं सिर्फ ये भी कहना चाहूंगा कि हमारी जो इस टोर्रमेंट में जो टीम स्पिरिट केल रहे थे तो उन्होंने सिर्फ तीन मैच खेले इस टॉर्नमेंट में और तीन ऐसे लड़के थे हमारे टीम में जन्होंने एक भी मैच नहीं कहला संजू ने एक भी मैच नहीं कहला यूजी चैल को एक भी मैच कहलने को नहीं मिला और यससी जैसवाल को भी एक भी मैच कह कि जो बाहर बैटे हुए लड़के होते हैं उनकी जो क्या attitude होती है उनकी जो स्पिरिट होती है तो मैं उनको भी बहुत दाद मुझे अच्छा लगा कि एक कोच के नाते पूरी टीम की तरव आपका ध्यान होना हो और ये मैं समयता हूँ ये तीन-चार वाक्य भी आपके जो भी सुनेगा उसको लगेगा कि भई हो सकता है कुछ लोग मैदान में हमने देखे नहीं है लेकिन वो भी मैदान में रंग भर देते हैं मैदान को जोड देते हैं और क्रिकेट में हमने देखा है हर किसी का कोई-कोई contribution होता ही होता है इतना बड़ा टीम स्पिरिट की जरुत होती है तब जाके होता है लेकिन राहूल मैं जुरूर जानना चाहूंगा अब 28 में USA में जब Olympic होगा तो क्रिकेट को अब Olympic में अल्रेड़ी स्थान मिल चुका है और मुझे लगता है कि World Cup से ज़्यादा अब उस तरफ लोगों का ध्यान रहेगा अकर भारत सरकार एस सर्च या क्रिकेट बॉर्ड एस सर्च या थोड़ा आप लोग मैंड एपलाए करके Olympic की तैयारी के मतलब क्या होता है कैसे करना होता है उस पर थोड़ा seriously सोचना है तो आपका क्या reaction रहेगा जरूर मोदी जी ये Olympic में खेलना एक क्रिकेटर के लिए एक वो मौका मिलता नहीं हमको क्योंकि Olympics में क्रिकेट इस बार फर्स टाइम आएगा है 2028 में तो मेरे ख्याद से बहुत एक बड़ी चीज होगी देश के लिए भी और क्रिकेट बोर्ड के लिए क्रिकेटर के लिए क उस टॉर्नमेंट में बहुत अच्छा करना है और एक जो दूसरे जैसे आपने पहले भी कहा दूसरे जो स्पोर्ट्स है उनके साथ रहना उनके साथ क्योंकि उन स्पोर्ट्स में भी कितने बहतरी खिलाडी हैं कितने हमारे देश को गर्व लाते हैं और ये जो Olympics इतनी बड़ी इवन थै उसमें क्रिकेट का रहना क्रिकेट की लिए गर्व की बात है और मैंने पूरी उमीद है कि जो बहूंगों पूरी तयारी उस टॉननमेंट की लिए करेगी ओफुली मेरब ये पूरी उमीद है इस टीम में से तो काफी लड़के होंगी ही होंगे उसमें मुझे पूरी उम्मीद है काफी यंग लड़के हैं जैसे रोईथ है विटाट है 28 तक तो बहुत लोग हूँ जै 28 तक तो बहुत लोग तो मुझे पूरी उम्मीद है कि ये लड़के आएंगे और वहाँ पे गोल जीतना मतलब और खुशी की बात हो नहीं सकती तो उस पर पूरा में देख सकता हूँ कि चायद कुछ लोगों को विजय के जो हर्ष के आंसू है वो जब देखते हैं तब पता चलता है कि पराजय के पल कितने कठीन गए होगी पराजय के पल उस माहुल में लोग स्पील नहीं के पाते हैं वो कितनी बेदना जेलता है एक प्लेयर क्योंकि इतनी तपस्या करके ही आया होता है और एक कदम के लिए रह जाता है और जब वो विजय प्राप्त करता है उसकी खुशी से पता चलता है कि वो पराजय की पल कितनी कठीन गहीं होगी मैंने उस दिन इन सब पो देखा था कि मैं खुद प्हील करता था कि और विश्वास भी था कि और कम कर जाएंगे और मुझे लग रहा है कि आज आज आपने वो करके दिखाया है बदाएंगे बात रहे हैं आपनों